जितनी भी इंफोर्मेशन है वो में बताने वाला हूं इस वीडियो में तो एक्जाम जो होने वाला है वो 12 सप्टेंबर को होने वाला है टाइम इसका होगा 2 पीम से 5 पीम के बीच में और टोटल सीटीज, 198 सीटीज में एक्जाम कंड़क्ट करवाय जाएगा एप्लिकेशन भढ़ने की जो डेट है वो 13 जुलाई से स्टार्ट हो चुकी है इवनिंग से और पेपर जो है इस बार 4 पार्ट में डिवाइडेड होगा यानि 4 सब्जेक्ट रहेंगे फिजिक्स, केमिस्टी, जुलोजी और बोट्मी इस बार दोनों को सेप्रेट किया गया है जुलोजी और बोट्मी को ठीक है इसके अलावा टोटल कोशन 200 होंगे जिन मेंसे बच्चे को 180 कोशन करना मेंडेटरी है अनिवार रहे है इसके अलावा जो है हम बात करें सब्जेक्ट वाइस कोशन देखें तो फिजक्स में 50 कोशन हैं केमिस्ट्री में 50 जेULोजी 50 एंड बोट्नी 50 तो टोटल मिलाके ये 200 कोशन जो होंगे जिन मेंसे आपको 180 कोशन जो ही आपको करने क होने हर कोशन के चार मार्क्स है यादि कि टोटल 720 मेक्सिमम मार्क्स जो है वो अलोट किये जा सकते है हर subject में जो 2 sections होंगे हर subject में 2 sections होंगे यानि कि हर subject में 50 questions ने उनको divide किया गया है पहले section में 35 questions है and all questions are mandatory सारे questions आपको करने होंगे इसके अलावा second part में आपको 15 questions मिलेंगे हर subject में जिन में से आपको 10 करना जो है वो अनिवार रहे है हर question के जिसा में पता चुका हूँ 4 marks है और हर गलत answer के लिए आपको minus 1 marks, negative marking के रूपे दी जाए अगर हम बात करें last date of application तो 6 August 11 बज के 50 minutes रात को यह इसकी last date of application है और अगर हम fees deposition की बात करें तो 7 August 11.50 PM तक है बट आपको last time तक बट नहीं करना है जितनी जल्दी हो सके form बरने fee जमादा इसके अलाबा जो है correction जो है 8 August से 12 August के बीच में कीए जा सकते है admit card exam के 3 दिन पहले release किये जाएंगे इस बार total language 13 है पिछली बार 11 languages थी दो नई languages जो है उंट्रड्यूस की गई है वो नई language जो है वो इंट्रड्यूस के लिए Punjabi और Maliyalam तो total 13 language में read out कर रहता हूं English, Hindi, Marathi, Asami Bangla, Gujarati, Kannad Maliyalam, Uriya, Punjabi Tamir, Telugu और Urdu इसके अलाबा जो है fees के बारें बात करें हम तो total जो है general category वाले बच्चों के लिए fees है 1500 वहीं पर EWS US on OBC वालों के लिए 1400 fees होगी SCST category, PWD category और Transgender category के लिए 800 rupees fees होगी तो सभी बच्चों को जो है total series 1.5 lakh है इस बार काफी सारी seat है positive हों के तयारी कीजिए MBBS की अकेले seat है BDS की seat है 28,000 है तो Nucleon quota की और से सभी बच्चों को Good luck और आप अच्छा करके आए exam में क्रेक करें इस exam को ठीक है